देखिए, जो बात मैं बोलता हूँ साक्ष्य और सबूत के आधार पे बोलता हूँ, हम झूठ नहीं बोलते राजनीति में। जो कहना होता है एकदम धड़े से सामने कह देते हैं। हमने एक बयान माननीय नेताजी का हमने सुना था, आ, हमारे माननीय नेताजी ने एक बयान दिया था कि मैंने मुख्यमंत्री अखिलेश जी को अपने बेटे को बनाया और ये हमारा नहीं हुआ और अपने चाचा को मंत्री पद से हटा दिया, ये किसी का नहीं हो सकता है। ऐसा माननीय mulayam singh यादव जी ने इस बात को माइक पे बोला है और मुझे तो आश्चर्य हुआ उस बयान को सुन करके कि पिताजी ने इस बात को कहा कि ये जब हमारा नहीं हुआ, अपने चाचा का नहीं हुआ, तो ये देश में किसी का नहीं हो सकता है। ये बात माननीय नेताजी ने बहुत सोच समझ के कही थी कि क्योंकि उनके बयान में बहुत बड़ा दम है। उनके बयान को जब हम देखते हैं, सुनते हैं तो मुझे भी आश्चर्य होता है कि बताइए, इस तरह का जब पिताजी ने ये बात कही तो मुझे आश्चर्य लगा। देखिए, राजनीति में कब नेता कहाँ चला जाए कोई ठीक नहीं भैया, ओपन बात बता रहा हूँ। हर आदमी अपना भविष्य टटोल रहा है। अब आज के तारीख में लंबे समय तक uttar pradesh में भविष्य चाहे सपा हो, चाहे बसपा हो, चाहे कांग्रेस हो, अकेले अकेले कोई भविष्य नहीं है। ये पतन की ओर जा रहे हैं, ये तय है।